नमस्कार दोस्तों, हम कर रहे हैं Refrigeration Air Conditioning में। बड़ा ही फंडामेंटल क्वेश्चन है दोस्तों एयर कंडीशनिंग का। On the psychrometric chart consider a point at a given dry and wet bulb temperature. At this point show directions of sensible cooling, sensible heating, adiabatic saturation, isothermal humidification, cooling and dehumidification and chemical dehumidification. दोस्तों Psychrometric चार्ट पे हमें दिखाना है ये। आइए हम एक Psychrometric चार्ट बना लेते हैं। ये है दोस्तों वाई एक्सिस पे हमारी स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी रहती है। स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी यानी कि, अ, अ, KG of moisture पर केजी ऑफ ड्राई एयर। मगर मॉइस्चर तो हमारे एयर में बहुत कम होता है, तो ये पॉइंट में रहता है, तो आप ऐसे भी कह सकते हैं ग्राम ऑफ मॉइस्चर पर केजी ऑफ ड्राई एयर। तो 18 ग्राम, 20 ग्राम, 25 ग्राम इस प्रकार आता है दोस्तों एक केजी में मॉइस्चर जो है, पानी यानी हवा में जो पानी नमी जो होती है। और ये है दोस्तों ड्राई बल्ब टेम्परेचर। ये मान लेते हैं कोई पॉइंट है, सेंसिबल Cooling कह रहा है दोस्तों, तो Cooling किस तरफ होगा, इस तरफ दोस्तों। फिर सेंसिबल heating कह रहा है तो इसके अपोजिट साइड। फिर कह रहा है दोस्तों Adiabatic saturation. Adiabatic saturation दोस्तों कमाल का प्रोसेस है, क्योंकि ये जो आपका कूलर होता है, डिजर्ट कूलर या cooling टावर में, वो यही हो रहा होता है दोस्तों। जो कूलर आप लगाते हैं गर्मी के दिनों में, अ, उसमें दोस्तों Adiabatic saturation ही हो रहा होता है। आप देखें अगर ये, ये जो टेढ़ी लाइन है, इसमें असल में कुछ मात्रा में Cooling भी हो रही है और कुछ मात्रा में humidification हो रहा है। Humidification यानी कि आप कूलर में जो हवा में पानी की मात्रा बढ़ाते हैं मगर हवा ठंडी हो जाती है, तो इसका ही फायदा उठाते हैं दोस्तों। ये wet bulb, constant wet bulb temperature पे होता है। ये वेट बल्ब टेम्परेचर यहाँ पे कांस्टेंट है, ऐसी टेढ़ी टेढ़ी लाइनें रहती है वेट बल्ब टेम्परेचर की, और ये उसी एक टेढ़ी लाइन पे ये हमारा Adiabatic saturation है। Adiabatic saturation है ये constant wet bulb temperature phenomena which happened in desert cooler and cooling tower. ठीक है दोस्तों, ये हमारा वेट बल्ब टेम्परेचर है। फिर है हमारा Isothermal humidification. Isothermal यानी कि इस पॉइंट पे यहाँ पे वही टेम्परेचर है जो यहाँ पे है, इसीलिए Isothermal है ये। और humidification यानी ओमेगा बढ़ रहा है। मान लो पहले 15 ग्राम, अ, मॉइस्चर था एक केजी ड्राई एयर में, अब मान लो 20 ग्राम हो गया है, तो मॉइस्चर बढ़ रहा है दोस्तों, तो इसलिए ये humidification है और उसी टेम्परेचर पर इसलिए Isothermal humidification है ये वाला प्रोसेस हमारा। अगला प्रोसेस हमारा Chemical cooling and dehumidification. अगर आप देखें दोस्तों तो इसके नीचे आएँगे तो ये हमारा dehumidification होगा।
ये हमारा humidification था, इसके नीचे आएँगे तो ये dehumidification और ये हमारा cooling था, और हमें cooling और dehumidification दोनों कह रहा है, तो ये इन दोनों के बीच में टेढ़ी लाइन, कितनी टेढ़ी ये डिपेंड करेगा कि कितनी cooling और कितनी, कितना डिह्यूमिडिफाई करना है। तो ये टेढ़ी लाइन जो जा रही है नीचे की तरफ, यह है दोस्तों cooling and dehumidification line. आखिरी हमारा chemical dehumidification. Chemical dehumidification दोस्तों ये इस लाइन से, जिसमें थोड़ा heating होता है और dehumidification तो लिखा ही है। Chemical dehumidification में heating होती है दोस्तों, डिह्यूमिडिफाई तो होता ही है। और chemical dehumidification बड़े आमतौर पे आपने देखा होगा कि सिलिका जेल जो होता है, सिलिका जेल या वो जो छोटे छोटे दाने रहते हैं दोस्तों, जो पानी को सोख लेते हैं और खुद ऐसे मोटे से हो जाते हैं, ऐसे खेलते भी हैं लोग, वो जो सिलिका जेल कहते हैं उसको। और जो बैग वगैरह में भी या ऐसे मॉइस्चर वाले में भी थोड़ा सा वो रखा रहता है ताकि मॉइस्चर वो कैरी कर ले, हमारा सामान ख़राब ना हो। इसके अलावा आपने देखा होगा ट्रांसफार्मर में दोस्तों, ट्रांसफॉर्म फॉर्मर में जहाँ से जो बड़े बड़े ट्रांसफार्मर ऐसे लगे रहते हैं, वहाँ पे भी दोस्तों सिलिका जेल का उपयोग करते हैं ताकि उसके ट्रांसफार्मर के ऑयल में या उसमें मॉइस्चर को ये वापस से कैरी कर ले। तो वो है chemical dehumidification दोस्तों। डीह्यूमिडिफायर जो आते हैं इंडस्ट्रियल पर्पज़ के लिए, उसमें यही केमिकल यूज करते हैं, सिलिका जेल उसमें से एक केमिकल है। तो ये हो गया दोस्तों हमारे सारे प्रोसेस। Chemical dehumidification जैसा मैंने बताया, लाइक heating and dehumidification जैसा है, क्योंकि थोड़ा हीट भी होता है दोस्तों इसमें। यह है chemical dehumidification, heating भी हो रही है और dehumidification भी हो रहा है। पूछा भी जाता है दोस्तों ये। अगर Psychrometric चार्ट पे मैं आपको यही सारे प्रोसेस करके दिखाऊं दोस्तों, तो ये वाला हमारा है। ये देखिए दोस्तों, ये 40 डिग्री सेल्सियस पे हमारा पॉइंट वन है और पॉइंट टू जो है वो 25 डिग्री सेल्सियस पे। तो यहाँ पे क्या हुआ दोस्तों, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो जो हमारा स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी है, यानी कि जितना मॉइस्चर है एक केजी ड्राई एयर में, वो कांस्टेंट है, उसमें कुछ भी नहीं इफेक्ट हो रहा है, मगर ठंडी हो जा रही है हमारी हवा। पहले 40 थी अब 25 हो गई, तो ये हमारी सेंसिबल cooling है। और इसके जस्ट अपोजिट कर दें अगर दोस्तों, ये तो सेंसिबल cooling हो गया, इसके जस्ट अपोजिट कर दें वन टू टू यहाँ से, तो ये हो गया हमारा सेंसिबल heating. और अगर दोस्तों जो हमारा humidification है, यहाँ पे आप देखें isothermal humidification one two two, यहाँ 18 ग्राम पर के जी ऑफ ड्राई एयर है, यहाँ 9 ग्राम था, और ये दोनों ही 40 डिग्री सेल्सियस पे, 45 डिग्री सेल्सियस पे हो रहे हैं, तो इसे कहा जाएगा Isothermal humidification. और देख लेते हैं दोस्तों, ये वन टू टू जो आपका डिजर्ट कूलर में हो रहा है, ये कांस्टेंट बल्ब टेम्परेचर प्रोसेस है दोस्तों। मैक्सिमम इसमें आप ये सैचुरेट हो जाएगी एयर, यहाँ तक ही जा सकते हैं, मगर यहाँ तक भी नहीं जाते, इससे थोड़ा कम ही जाते हैं, सेवेंटी एट्टी परसेंट हमारा जो डिजर्ट कूलर है वेट बल्ब टेम्परेचर से ज़्यादा ठंडा नहीं कर सकता, तो उसमें Adiabatic saturation होता है दोस्तों।
यानी कि ह्यूमिडिफिकेशन भी हो रहा है और Cooling भी हो रहा है। डिजर्ट कूलर में आपका ये एप्लीकेशन इजीली आप देख सकते हैं, कांस्टेंट वेरिएबल टेम्परेचर फिनोमिना है। ये दोस्तों dehumidification है और ये Cooling है, और दोनों ही अगर करेंगे तो टेढ़ी लाइन बनेगी, Cooling एंड dehumidification. इसी प्रकार ये हमारा heating है और ये dehumidification है, तो ये बनेगा heating एंड dehumidification. और हमारा जो Chemical dehumidification है उसमें दोस्तों थोड़ी heating भी होती है, इसलिए टेढ़ी लाइन बनती है इसकी, like heating and dehumidification. One to two silica gel का उपयोग करते हैं दोस्तों। आशा करते हैं आपको मज़ा आया होगा सारे प्रोसेस देखने में, जानने में। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, धन्यवाद।